Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, प्रस्तुत है आज की ब्रेकिंग न्यूज़। बेसिक शिक्षा विभाग ने दो बीएसए के खिलाफ की कार्रवाई। टीजीटी 2011 जीव विज्ञान के अभ्यर्थी असमंजस में। फर्जीवाड़ा, दूसरे के नाम पर 12 साल तक नौकरी करने वाला शिक्षक बर्खास्त, वेतन की होगी वसूली। मतदान की तैयारियों के बीच बड़ी कार्रवाई, छह प्रधानाध्यापक और उनतालीस शिक्षकों सहित बावन का रोका गया वेतन। 2019 के बाद खोले गए पीपीएफ खातों के विलय की इजाज़त नहीं। सरकार बनने पर नौजवानों को नौकरी और रोजगार देंगे। विभाग बचत राशि 21 मार्च तक सौंपे वित्त मंत्रालय। डीएम को हाईकोर्ट के आदेश की व्याख्या का अधिकार नहीं। इन कर्मचारियों को होली से पहले मिलेगा बोनस, जाने किसे मिलेगा लाभ। कार में मिली ईवीएम मशीन, जाने क्या है पूरा मामला। आइए देखते हैं दोस्तों खबरें विस्तार से। जी हाँ दोस्तों, आप देख पा रहे हैं खबरें विस्तार से KINSMAN eHUB यूट्यूब चैनल पर। लखनऊ बेसिक शिक्षा विभाग के अनियमितताओं के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी है। बीएसए श्रावस्ती प्रभुराम चौहान के खिलाफ अनुशासनिक कार्रवाई के आदेश जारी किए गए हैं। उनके खिलाफ स्कूलों के स्थानांतरित शिक्षकों को कार्यमुक्त करने, उनकी जगह पर प्रतिस्थानी शिक्षकों की तैनाती करने में अनियमितता बरती गई। विशेष सचिव आरबी सिंह ने जांच के लिए मंडलीय संयुक्त शिक्षा निदेशक देवीपाटन को जांच अधिकारी नियुक्त किया है। तत्कालीन बीएसए इटावा ओपी सिंह पर भी उमराई की सहायक अध्यापिका ज्योति यादव को पहली बार दो साल तक डीएमए सेल में और दूसरी बार सत्रह महीने तक आईटीआई इटावा में नियम विरुद्ध संबद्धीकरण किया गया। उनके खिलाफ कार्रवाई के आदेश दिए गए हैं। मंडलीय संयुक्त शिक्षा निदेशक कानपुर मंडल को जांच अधिकारी बनाया गया है। अमेठी के तत्कालीन बीएसए विनोद कुमार मिश्र के खिलाफ चल रही जांच को खत्म कर दिया गया है। उन्हें भविष्य के लिए सचेत किया गया है। उन पर उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में मनमाफिक नियुक्ति देने के आरोप थे, जो जांच में गलत पाए गए। प्रयागराज, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक टीजीटी 2011 जीव विज्ञान विषय का परिणाम अब तक घोषित नहीं कर सका है। इससे अभ्यर्थियों में निराशा है। इस भर्ती के अन्य विषयों के अभ्यर्थियों को नियुक्ति मिल चुकी है। जीव विज्ञान की ओएमआर सीट पानी में भीगने से लिखित परीक्षा का परिणाम अटका था। गठित एक कमेटी जांच पड़ताल कर परिणाम तैयार करने की राह सुझाकर परिणाम घोषित करने की संस्तुति चयन बोर्ड से कर चुकी है, फिर भी परिणाम अटका है। चयन बोर्ड के सचिव नवल किशोर का कहना है कि जीव विज्ञान विषय में लिखित परीक्षा के परिणाम को लेकर चयन बोर्ड को निर्णय करना है, उसी आधार पर कार्रवाई कराई जाएगी। बेसिक शिक्षा विभाग के परिषदीय स्कूलों में दूसरे के अभिलेखों पर फर्जी तरीके से सहायक अध्यापक पर 12 साल तक नौकरी करने वाले को बीएसए ने बर्खास्त कर दिया। साथ ही खंड शिक्षा अधिकारी रुधौली को वेतन रिकवरी और मुकदमा दर्ज कराने का आदेश दिया है। एसटीएफ की जांच में फर्जीवाड़े का खुलासा हुआ। बीएसए कार्यालय के अनुसार जिले के रुधौली के प्राथमिक विद्यालय कुड़ी चौराहा में प्रधानाध्यापक पद पर कार्यरत राजेश कुमार का सहायक अध्यापक पद पर चयन 2010 में हुआ था। एसटीएफ स्तर से कराई जांच में यह सामने आया कि राजेश कुमार ने किसी दूसरे के अभिलेखों का प्रयोग कर नौकरी हासिल की है। इसी नाम के असली शिक्षक टीचर राजेश कुमार चौबे गोरखपुर जनपद के कैंपियरगंज ब्लॉक के परिषदीय विद्यालय सोनपुरवा पर कार्यरत हैं। उनके ही अभिलेखों का गलत तरीके से प्रयोग कर बस्ती में तैनात फर्जी अध्यापक ने नौकरी हासिल कर ली है। जांच रिपोर्ट में फर्जीवाड़े की पुष्टि होने के बाद बीएसए जगदीश शुक्ल ने रुधौली के प्राथमिक विद्यालय कुड़ी चौराहा में प्रधानाध्यापक पद पर कार्यरत रमेश कुमार को नोटिस देकर अपना पक्ष रखने के नोटिस जारी किया था। अब बर्खास्तगी की कार्रवाई की गई है। संत कबीर नगर का पता अभिलेख में है दर्ज। बीएसए कार्यालय के अनुसार अभिलेख में फर्जी शिक्षक टीचर ने अपना पता संत कबीर नगर ज़िले के कोतवाली थाना अंतर्गत औद्योगिक नगर दर्ज किया है। बीएसए ने आरोपी प्रधानाध्यापक रमेश कुमार चौबे की सेवा समाप्त करने के साथ ही वेतन रिकवरी और मुकदमा दर्ज कराने का आदेश दिया है। बस्ती के बीएसए जगदीश प्रसाद शुक्ल ने बताया कि एसआईटी स्तर से कराई जाँच में पता चला कि ज़िले के रुधौली ब्लॉक के प्राथमिक विद्यालय कुड़ी चौराहा में प्रधानाध्यापक पद पर कार्यरत रमेश कुमार चौबे ने फर्जी अभिलेख पर नौकरी हासिल की है। इस नाम के असली शिक्षक गोरखपुर जनपद में कैंपियरगंज ब्लॉक के परिषदीय विद्यालय सोनपुरवा में कार्यरत हैं। शिक्षक को बर्खास्त करने के साथ ही अग्रिम कार्रवाई शुरू कर दी गई है। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव की तैयारियों के बीच बड़ी कार्रवाई की खबर आ रही है। ज़िले के छह प्रधानाध्यापकों, उनतालीस शिक्षकों सहित दरअसल महीने भर पहले मंडलीय उप शिक्षा निदेशक मिर्जापुर की तरफ़ से ज़िले के बेसिक परिषदीय विद्यालयों के निरीक्षण के दौरान ये सभी गैर हाजिर थे। औचक निरीक्षण के दौरान विद्यालय से अनुपस्थित पाए गए प्रधानाध्यापकों, सहायक अध्यापकों, शिक्षा मित्रों, अनुचरों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई सामने आई है। महज चार ब्लॉक कर्मा, राबर्ट्सगंज, चतरा और नगवा ब्लॉक में प्रधानाध्यापक सहित बावन के नदारद होने की बात सामने आई थी। एक महीने बाद लिया गया एक्शन। मंडलीय उप शिक्षा निदेशक भी निरीक्षण के दौरान तब हैरत में पड़ गए जब कुछ विद्यालयों में, कुछ विद्यालयों के तो सभी स्टाफ गायब मिले। हालाँकि निरीक्षण के एक महीने बाद अब जाकर कार्रवाई सामने आई है। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी बीएसए हरिवंश की ओर से गुरुवार को जारी किए गए आदेश में छह प्रधानाध्यापक, उनतालीस शिक्षक, चार शिक्षा मित्र और तीन अनुचरों के अनुपस्थित रहने वाले दिन का वेतन रोका गया है। संबंधितों से गैरहाजिरी के बाबत जवाब भी तलब किया गया है। उधर शिक्षकों की तरफ़ से इस आदेश पर सवाल उठाए गए हैं। कर बचत योजना लोक भविष्य निधि पीपीएफ में निवेश करने वालों को वित्त मंत्रालय ने बड़ा झटका दिया है। वित्त मंत्रालय के आर्थिक मामलों के विभाग ने स्पष्ट किया है कि बारह नवंबर 2019 को इसके बाद एक ही व्यक्ति की ओर से खोले गए दो या इससे ज़्यादा पीपीएफ खातों का विलय नहीं हो सकेगा। विभाग ने ऑफिस मेमोरेंडम जारी कर रहा है कि पीपीएफ खातों का संचालन करने वाले संस्थान इस तिथि के बाद खोले गए खातों के विलय के अनुरोध नहीं भेजें। इसके पीछे विभाग ने पीपीएफ को 2019 के नियमों का हवाला दिया। आर्थिक मामलों के मेमोरेंडम के बाद पोस्ट ऑफिस ने एक सर्कुलर जारी किया है। सर्कुलर में कहा गया है कि 12 दिसंबर 2019 को या इसके बाद एक ही व्यक्ति द्वारा खोले गए दो या दो से अधिक पीपीएफ खातों में से एक को छोड़कर अन्य को बंद कर दिया जाएगा। साथ ही ब्याज भी नहीं मिलेगा। खाते में जमा होगा बचत योजनाओं का ब्याज। पोस्ट विभाग ने मासिक आय योजना, वरिष्ठ नागरिक बचत योजना या टाइम डिपॉजिट में मिलने वाले ब्याज को लेकर नियमों में बदलाव किया है। पोस्ट विभाग के ताज़ा सर्कुलर में कहा गया है कि इन खातों पर मिलने वाला ब्याज एक अप्रैल से सीधे निवेशकों के बचत खातों में जमा किया जाएगा। यदि किसी निवेशक ने अभी तक अपनी बचत योजना से बैंक या पोस्ट ऑफिस का बचत खाता लिंक नहीं कराया है तो इकतीस मार्च 2022 से पहले लिंक करा लें। ऐसा नहीं होता तो एक अप्रैल के बाद ब्याज विविध कार्यालय खातों में जमा कर दिया जाएगा। किसी व्यक्ति ने एक पीपीएफ खाता जनवरी 2015 में और दूसरा जनवरी 2020 में खोला है, ऐसी स्थिति में जनवरी में खोले गए खाते को बंद कर दिया जाएगा। यदि किसी व्यक्ति ने एक खाता 2015 और दूसरा 2018 में खोला है तो दोनों खातों का विलय कर दिया जाएगा।
वाराणसी समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि पूर्वांचल की जनता भाजपा के लिए अपना दरवाजा बंद कर चुकी है। पिछले छह चरण के चुनाव में समाजवादी पार्टी को पूर्ण बहुमत मिल चुका है। अब सातवें चरण में आप लोगों का सहयोग चाहिए। सपा अध्यक्ष ने शुक्रवार को मऊ, गाजीपुर और चंदौली में जनसभाओं को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि प्रदेश की खुशहाली और संविधान की रक्षा के लिए बदलाव जरूरी है। भाजपा वाले झूठ की भी पराकाष्ठा पार कर रहे हैं। उनके बड़े नेता गंगा मैया की झूठी कसम खाते हैं। उनके दल में झूठ बोलने की होड़ मची हुई है। कौन कितना बड़ा झूठ बोल सकता है। यदि इस बार भी वह लोग सत्ता में आए तो महंगाई अपने चरम पर होगी। उन्होंने वादा किया कि पूर्वांचल एक्सप्रेस वे पर बुनकरों के लिए बुनकर बाजार बनाया जाएगा। अखिलेश ने कहा कि छठे चरण के बाद गोरखपुर में रंगाई और पुताई चल रही है। बाबा अब वहीं पर जाने की तैयारी कर रहे हैं। जौनपुर सपा के लोग जो वादा करते हैं उसे पूरा करते हैं, जबकि अन्य पार्टियों में ऐसी खूबी नहीं है। सरकार बनने पर युवाओं को नौकरी और रोजगार देंगे, किसानों को उनकी उपज का सही दाम मिलेगा और खाद बीज भी सस्ता होगा। व्यापारी हो या गरीब हो, हर सहूलियत मिलेगी। सपा के संरक्षक मुलायम सिंह यादव शुक्रवार को इस तरह बेरोजगार, किसान, नौजवान, व्यापारी सहित सभी वर्गों के मतदाताओं को साधने की कोशिश करते दिखे। वह मल्हनी विधानसभा क्षेत्र के कोल्हालगंज बाजार में सपा प्रत्याशी के समर्थन में जनसभा को संबोधित कर रहे थे। भीड़ देख उत्साहित मुलायम सिंह यादव ने कहा कि भाजपा सरकार ने नौजवान, युवाओं, किसानों, गरीब, मजलूमों और व्यापारियों को लूटने का काम किया है। इस सरकार में हर वर्ग का शोषण हुआ है। अत्याचार, भ्रष्टाचार और लूटने का काम भी बढ़ा है। कहा कि सपा की सरकार बन रही है, किसी को घबराने और परेशान होने की जरूरत नहीं है। मुलायम सिंह यादव ने सामने आ रहे सुरक्षाकर्मियों को कई बार डांट कर हटाया, जनता का हाथ हिलाकर अभिवादन किया। सपा अध्यक्ष ने मऊ, गाजीपुर और चंदौली में जनसभा की। कहा, भाजपा के बड़े नेता खाते हैं गंगा मैया की झूठी कसम, छठे चरण के बाद गोरखपुर जाने की तैयारी कर रहे बाबा। नई दिल्ली वित्त मंत्रालय ने विभिन्न मंत्रालयों एवं विभागों से वित्त वर्ष 2021-22 में हुई किसी बचत राशि को 21 मार्च तक सौंप देने को कहा है। वित्त मंत्रालय के बजट प्रकोष्ठ ने सभी मंत्रालयों विभागों को भेजे गए आधिकारिक ज्ञापन में कहा कि चालू वित्त वर्ष के लिए आवंटित राशि में हुई बचत को सरकार को सुपुर्द करने के लिए इक्कीस मार्च 2022 की अंतिम तारीख तय की गई है। प्रयागराज हाईकोर्ट, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने जिलाधिकारी जौनपुर मनीष कुमार वर्मा को पंद्रह दिन में आदेश का पालन का अंतिम अवसर यह कहते हुए दिया कि आदेश का पालन करें अथवा चार अप्रैल को हाजिर हों। कोर्ट ने कहा कि जिलाधिकारी हाईकोर्ट के अपीलीय प्राधिकारी नहीं है। हाईकोर्ट के आदेश की व्याख्या करने का उन्हें अधिकार नहीं है, न ही वह अपने जवाबी हलफनामे के विपरीत स्टैंड ले सकते हैं। कोर्ट आदेश के खिलाफ विशेष अपील दाखिल नहीं की गई। आदेश अंतिम हो गया, जिसकी अवहेलना कोर्ट की अवमानना है। यह आदेश न्यायमूर्ति रोहित रंजन अग्रवाल ने चंद्रमणि की अवमानना याचिका पर दिया। याचिका पर अधिवक्ता आर्यन यादव व अभिषेक कुमार यादव ने बहस की। हाईकोर्ट ने कहा था कि सरकारी विभाग किसी से दैनिक या तय वेतन पर दशकों तक काम नहीं ले सकता। ऐसे कर्मी विनियमितीकरण के हकदार हैं। कोर्ट ने नियमित करने से इनकार संबंधी आदेश रद्द करते हुए सेवा नियमित करने पर विचार करने का निर्देश दिया था, जिसका पालन नहीं करने पर यह अवमानना याचिका दायर की गई है। याची जिला विकास कार्यालय जौनपुर में उन्नीस सौ बानवे से इलेक्ट्रीशियन है। नियमित वेतन भुगतान किया जा रहा है। सेवा के उनतीस साल बाद सेवा नियमित करने की मांग जो 22 मार्च 2018 को अस्वीकार कर दी गई, जिसे चुनौती दी गई। इस पर कोर्ट ने याची को नियमित करने का आदेश दिया। अब जिलाधिकारी ने अनुपालन हलफनामा दाखिल कर कहा कि राम अजोर कलेक्ट्रेट में कार्यरत था, उसे राजस्व विभाग के मजदूर मजदूरी बजट से वेतन दिया जाता था, उसे नियमित कर लिया गया है। याची को विकास भवन के कंटीजेंसी फंड से वेतन दिया जाता था, वह नियमित किए जाने का हकदार नहीं है।
केजीएमयू में आउटसोर्सिंग कर्मचारियों को होली से पहले वेतन मिलेगा, वेतन संग बोनस भी मिलेगा। केजीएमयू के कुलसचिव ने सभी एजेंसियों को आदेश जारी कर आदेश का कड़ाई से पालन करने के निर्देश दिए हैं। पाँच फरवरी तक वेतन भुगतान के लिए आदेश दिया गया है। केजीएमयू में दस एजेंसियों के माध्यम से करीब छः हज़ार कर्मचारी आउटसोर्सिंग पर तैनात हैं। इसमें लैब टेक्नीशियन, स्टाफ नर्स, सफाई कर्मचारी, कंप्यूटर ऑपरेटर, सुरक्षा गार्ड आदि शामिल हैं। इन कर्मचारियों को समय पर वेतन नहीं मिल रहा है। कुलपति डॉक्टर विपिन पुरी व कुलसचिव आशुतोष कुमार द्विवेदी के आदेश के बावजूद आउटसोर्सिंग कर्मचारियों को समय पर वेतन नहीं मिल रहा है। केजीएमयू कर्मचारी परिषद ने भी आंदोलन की चेतावनी दी। इसके बाद केजीएमयू प्रशासन हरकत में आया। एजेंसियों को आदेश जारी। आउटसोर्सिंग कर्मचारियों को होली से पहले फरवरी का वेतन दिलाने का फैसला किया गया। कुल सचिव आशुतोष कुमार द्विवेदी ने सभी एजेंसियों को आदेश जारी किया। इसमें पाँच बजे तक फरवरी का वेतन भुगतान करने के निर्देश दिए हैं पाँच मार्च तक। साथ ही बोनस भी मासिक अंशदान के साथ देने को कहा है। मनमानी पर होगी कार्रवाई। कुल सचिव ने साफ कहा कि यदि कर्मचारी को पाँच मार्च तक वेतन भुगतान नहीं किया तो एजेंसी पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। आदेशों का उल्लंघन करने वाली एजेंसी पर शिकंजा कसा जाएगा, जिसकी जिम्मेदारी फर्म पर होगी। समय पर नहीं मिल रहा वेतन। आउटसोर्सिंग कर्मचारियों का कहना है कि एजेंसियां लगातार शोषण कर रही हैं। कम वेतन होने के बावजूद समय पर भुगतान नहीं हो रहा है। इससे परिवार चलाना मुश्किल हो गया है। बार बार गुहार लगाने के बावजूद तय समय पर वेतन नहीं मिल पा रहा है। शामली कार में ईवीएम मिलने का वीडियो वायरल होने के प्रकरण में सहायक आयुक्त वाणिज्य कर नरेंद्र प्रताप सिंह को निलंबित कर दिया गया। यह है मामला। जिलाधिकारी जस जसजीत कौर ने बताया कि जनपद शामली में 10 फरवरी की विधानसभा चुनाव के प्रथम चरण में मतदान हुआ था। मतदान का समय समाप्त होने पर कैराना विधानसभा क्षेत्र में कार में रखी ईवीएम से संबंधित वीडियो इंटरनेट मीडिया पर प्रसारित हुआ था। मामले में संबंधित जोनल मजिस्ट्रेट के विरुद्ध कार्रवाई के लिए संस्तुति ग्यारह फरवरी को निर्वाचन आयोग को भेजी गई थी। डीएम ने बताया कि प्रकरण को गंभीरता से लेते हुए भारत निर्वाचन आयोग के निर्देश पर शासन ने सहायक आयुक्त वाणिज्य कर शामली नरेंद्र प्रताप सिंह को निलंबित कर दिया है। मतगणना निष्पक्षता के साथ कराना ही हमारा दायित्व। शामली जागरण संवाददाता आगामी 10 मार्च को होने वाली विधानसभा चुनाव की मतगणना को लेकर सीडीओ की अध्यक्षता में शुक्रवार को मतगणना सहायकों, माइक्रो ऑब्जर्वरों का प्रशिक्षण दिया गया। इस अवसर पर सीडीओ ने कहा कि मतगणना को पूरी तरह शांतिपूर्ण एवं निष्पक्षता से संपन्न कराना हम सबका दायित्व है। प्रशिक्षण के दौरान कर्मचारियों को पोस्टल बैलेट की गणना का प्रशिक्षण दिया गया। सीडीओ शंभुनाथ तिवारी की अध्यक्षता में कलेक्ट्रेट सभाकक्ष में आगामी 10 मार्च को होने वाली विधानसभा चुनाव की मतगणना को लेकर पर्यवेक्षकों पर्यवेक्षकों, मतगणना कार्मिकों तथा माइक्रो ऑब्जर्वरों को पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के माध्यम से प्रशिक्षण दिया गया। सीडीओ ने बताया कि प्रत्येक विधानसभा में डाक मतपत्रों की गणना के लिए चार चार मतगणना टेबल लगाई जाएगी, जिसमें प्रत्येक मतगणना टेबल पर एक मतगणना पर्यवेक्षक तथा दो मतगणना सहायक तथा माइक्रो ऑब्जर्वर होंगे। तो दोस्तों ये रहा आज का ब्रेकिंग न्यूज़। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी लेकर, तब तक के लिए नमस्कार।